अस्सलाम वालेकुम। शुक्र का कलमा पढ़ते हुए वो अब एमिग्रेशन काउंटर की तरफ बढ़ने लगे। वो दिलचस्पी से इर्द गिर्द का जायज़ा ले रही थी। अंदर दाखिल होते ही एंट्रेंस पे हाथी का बड़ा सा मुजस्समा लगाया गया था। इसकी दाहिनी जानिब ड्यूटी फ्री शॉप्स थीं, जहाँ से गुजर कर वो काउंटर पे गए और अपना सामान लिया और एयरपोर्ट से चेकआउट किया। वैसे ये एयरपोर्ट जिन्ना एयरपोर्ट से बड़ा है और मेरे ख़याल में ज़्यादा प्यारा भी। सिकंदर ने सरसरी से लहजे में शरारत से कहा तो हस्बे तवक्को वो तब गई। ये एयरपोर्ट अगर दस गुना ज़्यादा बड़ा और प्यारा भी हो तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जैसे दुबई एयरपोर्ट की दफ़ा नहीं पड़ा था। और मुझे पूरी दुनिया से ज़्यादा पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स प्यारे लगते हैं। इनफैक्ट मुझे अपने मुल्क की हर चीज़ अच्छी लगती है। मैं स्विट्ज़रलैंड भी देख के कहूँगी कि मरी ज़्यादा प्यारा है। वैसे मरी से ज़्यादा स्वात, चित्राल, नारान और काग़ान के इलाके ज़्यादा खूबसूरत, दिलकश और प्यारे हैं। इन्होंने उसकी मालूमात में इजाफ़ा किया। हाँ, लेकिन मैंने वो देखे नहीं हुए, मैं तो मरी ही कहूँगी ना। इसने बेनियाजी से शाने उचकाए। सिकंदर बेसाख्ता इसके जवाब पे हंस दिए। इन्हें याद आया बुर्ज खलीफा देखकर भी इसने कुछ इसी किस्म का जवाब दिया था। बाबा ये बुर्ज खलीफा बहुत शानदार है, इट्स अमेजिंग, कमाल है और लाइटिंग देखे कितनी शानदार लग रही है। वो महवियत से देखते हुए बेइख्तियारी से बोली, फिर ज़रा रुक के बोली, लेकिन मीनार पाकिस्तान की तो क्या ही बात है, दुनिया की बड़ी से बड़ी इमारत भी मुझे मीनार पाकिस्तान के आगे हेच लगती है। मैं ईंट सीमेंट से बने हुए अजूबे देखकर मुतासिर तो हो सकती हूँ, मगर प्यार नहीं कर सकती। प्यार तो जज्बात से गुंधी हुई इमारतों से होता है, चाहे वो मिट्टी से ही क्यों ना बनी हो। वो जज्बात से चूर लहजे में कह रही थी और ये कहते हुए इसके चेहरे पर जो चमक थी वो बहुत ख़ास थी। अच्छा चलो कोई कैब देखते हैं, अब सारा दिन यहीं तो नहीं गुजार सकते हम। वो ख़यालों की दुनिया से बाहर आए और इसे लेके चलते हुए एयरपोर्ट से बाहर की जानिब बढ़ने लगे। New Delhi Pearl Continental hotel को उर्फ़ आम में पर्ल होटल के नाम से जाना जाता था। ये होटल इंदिरा गांधी एयरपोर्ट से तकरीबन 20 मिनट की ड्राइव पे था। इस होटल के थर्ड फ्लोर के पाँचवें कमरे में इस वक्त हशर नशर बरपा था। वो तेज़ी के साथ हाथ चला रहा था। इसने पूरे कमरे का नक्शा बिगाड़ दिया था, मगर अभी तक कुछ भी नहीं मिला था। कमरे का मालिक भी अभी कुछ देर में आने वाला था। इसने घड़ी में वक्त देखा, अभी इसे किसी काम से बाहर भी जाना था। एक गहरी सांस भर के वो दोबारा काम में जुट गया। पाँच मिनट बाद हर चीज़ अपनी जगह पे थी और कमरा अपनी असली हालत में वापस आ चुका था।
इस काम से फारिग होकर इसने एहतियात से कमरा लॉक किया और बिल्कुल सामने अपने कमरे में चला गया। दो मिनट बाद वो जल्दी से बाहर आता दिखाई दिया। उसका रुख अब एयरपोर्ट की जानिब था, जहाँ से इसे किसी को पिक करना था। इसके अंदाजे के मुताबिक अब तक फ़्लाइट लैंड हो चुकी थी और वो पूरे पंद्रह मिनट लेट था। वो कब से सड़क किनारे खड़े किसी सवारी का इंतज़ार कर रहे थे, मगर सिकंदर साहब हर टैक्सी वाले को मना करते थे। वो अब इस सूरत हाल से झुंझला चुकी थी। पिता शीरी, आपको मेरी सौगंध, कसम लगे मुझ पर कृपा रहम करें और यहाँ से चलें। आधी हिंदी और आधी उर्दू बोलते हुए वो शरारत से गोया हुई। बेटा शीरी, बस दस मिनट और इंतज़ार का कष्ट उठा लें। वो भी इसी के अंदाज में जवाब देते हुए बोले, अच्छा ना बाबा, मैं बहुत थक गई हूँ। आप किसी टैक्सी में भी नहीं बैठ रहे, क्या किसी ने हमें लेने आना है? हाँ, मेरा ख्याल है वो बस पहुँचने वाला ही होगा। इन्होंने सर हिलाते हुए जवाब दिया। उफ, ये लड़का कहाँ रह गया? वो परेशानी से सोच रहे थे जब यकदम से एक गाड़ी इनके सामने आकर रुकी। चलो दुआ, बैठो जल्दी से। इसे बिठा कर सारा सामान डिक्की में रख के खुद भी इसके बराबर में बैठ गए। गाड़ी सड़क पे फराटे भरने लगी। उज़ैर, तुम पूरे पंद्रह मिनट लेट हो क्यों? सिकंदर ने गाड़ी चलाते उज़ैर को मुखातिब किया। ओ, ये तो कैप्टन खरूस है। दुआ जो सीट की पुश्त से टेक लगाकर आंखें बंद करके सोने की कोशिश कर रही थी, चौंक कर सीधी हुई। सर, आज वो शख्स अपने कमरे से बाहर निकला था तो मैंने उसका पीछा किया। रिसेप्शन पे उसकी गुफ्तगू से मालूम हुआ कि वो किसी ज़रूरी काम से कुछ देर के लिए बाहर जा रहा है, तो मैंने ये मौका गनीमत समझा और इसके कमरे की तलाशी लेने के चक्कर में मैं लेट हो गया। I am sorry sir. धीमे लहजे में उसकी की गई माजरत पे दुआ ने बेइख्तियार इसे दिल में सराहा था। It's okay, तुम ये बताओ कि कुछ मिला कि नहीं? सिकंदर ने पूछा। नो सर, वक्त कम था, बस सरसरी सी तलाशी ले सका, कुछ खास नहीं मिला। वो गाड़ी की स्पीड बढ़ाते हुए बोला। अच्छा ये बताओ कि कितनी देर में पहुंचेंगे? उन्होंने उकता कर पूछा। सर बस पाँच मिनट की ड्राइविंग रह गई है, फिर आप पर्ल होटल के अंदर होंगे। वो शगुफ्तगी से मुस्कुरा के बोला। वो दोनों आपस में यूं गुफ्तगू कर रहे थे जैसे इनके सिवा गाड़ी में और कोई मौजूद ना हो। वो मुंह बनाकर खिड़की से बाहर देखने लगी। साफ सुथरी सड़कें, ट्रैफिक भी एक ख़ास रफ्तार से आगे बढ़ रही थी। बड़े बड़े होटल्स और इमारतें।
हम्म अच्छा शहर है, लेकिन इस्लामाबाद ज़्यादा पुरसकून और प्यारा है, उसने हतमी फ़ैसला किया। कुछ मिनट बाद वो मतलूबा होटल में पहुंच गए। गाड़ी रुकने से पहले ही वहाँ होटल के स्टाफ की वजह से व्हील चेयर मौजूद थी, जिस पे सिकंदर ने इसे बैठने में मदद की। इसे सबकी नज़रों में वाज़ेह हमदर्दी नज़र आ रही थी, मगर वो पूरे तमादी से नज़रअंदाज करके अपने बाप के हमरा आगे बढ़ रही थी। आज का सारा दिन इसने रेस्ट करना था और कल का सारा दिन हॉस्पिटल में गुजारना था। सिकंदर ने इसके लिए एक नर्स का इंतज़ाम भी करवाया हुआ था, जिसे दुआ के कमरे में ही इसके साथ रहना था ताकि वो इसका ख्याल रख सके। होटल से पाँच मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे सर गंगा राम हॉस्पिटल था, जहां आज इसे जाना था। सर गंगा राम नाम का अस्पताल लाहौर में भी है, जो कि असल हॉस्पिटल है और इसे क़याम पाकिस्तान से पहले बनाया गया था। राय बहादुर गंगा राम एक सिविल इंजीनियर थे, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए काम करते थे। 1921 में लाहौर में सर गंगा राम हॉस्पिटल इन्होंने ही बनवाया था। पाकिस्तान और भारत की अलीहदगी के बाद दिल्ली में दोबारा से इन्होंने सर गंगाराम अस्पताल की तश्कील देनी शुरू की थी। वो इलेक्ट्रिक व्हील चेयर पे थी और ख़ुद बटन दबा के इसे चला रही थी। इसकी एक जानिब सिकंदर थे तो दूसरी जानिब उज़ैर। वो उज़ैर को देखते हुए फिर से कंफ्यूज हो रही थी कि इसे तो कहीं देख रखा है, मगर याद नहीं आ रहा था। खैर, मैं खुद ही पूछ लूँगी कि वो मुझे कहाँ दिखाई दिया था, इसने सोचते हुए ख़ुद को तसल्ली दी। उज़ैर इंतज़ार गाह की जानिब बढ़ गया था, जबकि वो दोनों बाप बेटी न्यूरो डिपार्टमेंट की तरफ जाने लगे, जहां डॉक्टर नेहा का ऑफिस था। वो न्यूरो सर्जन थी और अपने पेशे में काफ़ी मशहूर थी। वो यूं ही हर किसी का ऑपरेशन नहीं करती थी। सिकंदर ने ऑनलाइन इस अस्पताल में दरख्वास्त दायर की थी और डॉक्टर नेहा से इलाज के बदले भारी पेमेंट की ऑफ़र की थी। इसी वजह से वो आज इस अस्पताल में थे। अभी वो ऑफिस से चंद फुट के फासले पे थे जब सिकंदर को कॉल आई। वो कॉल सुनने के लिए काफ़ी फासले पर चले गए। तौबा, इतनी लंबी क्या बात कर रहे हैं बाबा? वो कोफत से सोचती हुई बटन प्रेस करके अपनी व्हील चेयर को साइड पे ले गई। ये ख़ास और बहुत महंगा डिपार्टमेंट था, इस वजह से यहाँ बहुत ज़्यादा रश नहीं था। इक्का दुक्का कोई गुजर जाता था। दस मिनट मुसलसल इंतज़ार के बाद भी वो ना आए तो वो बोरियत से इर्द गिर्द देखने लगी, मगर देखने को अस्पताल की दीवारों के सिवा और था भी क्या। वो सामने देखने लगी जहाँ से इसी की उम्र की एक लड़की चली आ रही थी। शक्ल सूरत से वो बहुत बीमार लग रही थी। इसके हाथ में फुटबॉल था जिसे वो ज़ोर ज़ोर से ज़मीन पे पटक रही थी। जैसे ही वो करीब आने लगी, एक ज़ोर की हिट से फुटबॉल उछल कर दुआ के कदमों के पास आकर रुक गया।
वो लड़की भी पास आकर रुक गई। वो फुटबॉल उठाना चाहती थी कि दुआ ने झुक के इसका फुटबॉल उठा के इसे पकड़ा दिया। Thank you. वो कहते हुए आगे बढ़ना चाहती थी कि दुआ ने उसकी जानिब हाथ बढ़ा दिया। Hi, my name is Geeti Sonia. इस लड़की ने मुख्तसर जवाब दिया। क्या आप भी पेशेंट हैं यहाँ? सोनिया जाना चाहती थी मगर दुआ बात बढ़ाने के मूड में थी। हाँ, मैं कैंसर की पेशेंट हूँ। सोनिया नामी वो लड़की थकी थकी सी आवाज़ में बोली। ओ सो सैड। इसे सुन के तासुफ हुआ था। मैं भी पेशेंट हूँ और यूएई से स्पेशल ट्रीटमेंट के लिए यहाँ आई हूँ। मेरी दोनों टांगें मफलूज हैं, इसीलिए मैं व्हील चेयर पर हूँ। ओ सो सैड। सोनिया ने भी रस्मी दुख का इजहार किया था। रोने के लिए उसका अपना गम ही काफ़ी था। आपकी एज क्या है? दुआ फिर से शुरू हो गई। इस दफ़ा बाईस साल की हो जाऊंगी अगर मैं ज़िंदा बच गई तो। तलखी से कहते हुए वो लड़की दुआ को बहुत काबिल रहम लगी। ऐसा ना बोलो, गॉड तुम्हें लंबी ज़िंदगी दे। दुआ ने इसे बेसाख्ता दुआ दी तो वो हैरत से उसका मुंह देखने लगी। पहली दफ़ा था कि कोई इसे नफ़रत का इजहार नहीं कर रहा था, बल्कि दुआएं दे रहा था। वैसे मैं भी तुम्हारी एज की ही हूँ। आज मैं पहले दिन यहाँ आई हूँ तो मुझे तुमसे बात करके बहुत अच्छा लगा। उम्मीद है दोबारा मिलेंगे। दुआ के पुरखलूस अंदाज पर हैरान रह गई थी। मैं चलती हूँ। वो नज़रें चुराते हुए वहाँ से चली गई। इसने गर्दन मोड़ के देखा तो सिकंदर भी चले आ रहे थे। बाबा, ये कोई अच्छी बात नहीं, मैं कब से आपका वेट कर रही थी। वो हफ्की से बोली। सॉरी बेटा, बहुत अर्जेंट कॉल थी। वो इसे लेकर चलते हुए बोले। आप बहुत होशियार हैं, खुद तो मोबाइल पे बिज़ी रहते हैं और मेरी कोई फ़िक्र ही नहीं। मुझे भी न्यू मोबाइल ला कर दें, मैंने अम्मी और आनिया से बात करनी है। इसके नरूठे अंदाज पे वो हंस दिए। और कोई हुक्म? नहीं, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। वो बेनियाजी से बोली। बातों बातों में ही वो ऑफिस के सामने पहुंच गए। दस्तक देखकर अंदर दाखिल हुए तो सामने डॉक्टर नेहा बैठी हुई थी। वो खूबसूरत नकूश की हामिल ख़ातून थीं जो देखने में तीस से ऊपर की नहीं लगती थीं। इसने साड़ी के ऊपर सफ़ेद ओवरऑल पहना हुआ था। बालों का जूड़ा और मेकअप किए वो जाज़िब नज़र लग रही थी। Hi doctor Neha, I am Vishnu Khanna and she is my daughter. Sikandar ने तारुफ करवाया तो वो मुस्कुराते हुए उनको बैठने का इशारा करते हुए बोली, please sit. Your daughter is so pretty. Thank you doctor. वो रस्मी से अंदाज में बोले। आपको मैंने गीति की सारी रिपोर्ट्स मेल कर दी थी, मगर आप एक दफ़ा फिर भी दोबारा ये पढ़ लीजिएगा। उसकी मेडिकल फ़ाइल उन्होंने डॉक्टर नेहा की जानिब बढ़ाई। ठीक है मिस्टर खन्ना, मैं सारी रिपोर्ट्स देख लूँगी, मगर हम गीति के सारे टेस्ट्स दोबारा करेंगे ताकि हमारी तसल्ली हो जाए। आप कल आइएगा।
इनिशियली इब्तदाई टेस्ट तो कल ही हो जाएंगे। ओके डॉक्टर, हम आएंगे कल, वो सर हिलाते हुए कहने लगे। कुछ देर मज़ीद बैठने के बाद वो ऑफिस से निकलकर वेटिंग रूम की तरफ बढ़ गए, जहां उज़ैर इंतज़ार कर रहा था। अब इनका इरादा एक मज़ेदार से लंच के बाद होटल जाने का था। शाम का वक्त था। सिकंदर न जाने कहाँ गायब थे। वो बोरियत से बचने के लिए नर्स से सवाल जवाब कर रही थी। सुनो, नाम क्या है तुम्हारा? मैंने कल से तुम्हारा नाम तो पूछा ही नहीं। जी मेरा नाम निदा है, वो धीमी आवाज़ में बोली। मुस्लिम हो? उसने सख्त लहजे में पूछा। जी जी, वो डरते हुए बोली कि कहीं इसे मुस्लिम होने की वजह से नौकरी से ही ना निकाल दिया जाए। निदा पच्चीस साल की एक खुश शक्ल सी नर्स थी। दुआ को देखने में वो माकूल लगी थी। अच्छा ये बताओ, जॉब क्यों करती हो? ज़रूरत है मुझे, हम बहुत करीब हैं। दुआ के बेतकल्लुफ़ाना अंदाज पे इसे डार्स मिली थी। हम्म, घर किधर है तुम्हारा? निदा अभी कुछ कहने ही वाली थी कि दस्तक देकर उज़ैर अंदर चला आया। मिस निदा, आप थोड़ी देर के लिए लॉबी में घूम फिर आएँ, सुबह से कमरे में कैद हैं। उज़ैर ने नरमी से कहा तो वो इसका मतलब समझते हुए सर इस बात में हिला के बाहर चली गई। दुआ, ये आपका सेलफोन सर ने दिया है। वो इसको एक फ़ोन पकड़ाते हुए बोला। आज पहली दफ़ा इसने यूं बराह रास्त दुआ को मुखातिब किया था। दुआ के ख्याल में। Thank you, वो मुहिब सा मुस्कुराई। आपको कुछ और चाहिए तो बताएं, मैं ला देता हूँ। नहीं शुक्रिया। ओके मैं चलता हूँ, आपने किसी को कॉल करनी है तो कर लें, मैंने ज़रूरी ऐप्स इंस्टॉल कर दी हैं। वो कहकर वापस जाने के लिए पलटा तो वो बेइख्तियार इसे पुकार बैठी। सुने कैप्टन। जी। वो भरपूर हैरत से मुड़ा। आप प्लीज़ बैठे, मुझे आपसे बात करनी है। इसे सोफे पे बैठने का कहकर वो उंगलियां चटखाने लगी। समझ नहीं आ रहा था कि बात कैसे शुरू करे। जी बोलें, आपको क्या बात करनी है? वो बागौर इसके चेहरे के उतार चढ़ाव देखते हुए बोला। वो असल में, वो हकलाते हुए रुक गई। क्या हम पहले मिल चुके हैं? यकदम एक ही सांस में तेज़ी से इसने पूछा। वो दिलचस्पी से इसे देखने लगा। सोफे की पुश्त से टेक लगाते हुए वो बेनियाजी से शाने उचका के कहने लगा, अगर मैं कहूँ जी हम पहले मिल चुके हैं तो तो मुझे डिटेल से बताएं कि कब, कहाँ और कैसे। मुझे भी लग रहा था जैसे मैंने आपको पहले कहीं देख रखा है। सोचने की कोशिश की थी मगर याद नहीं आ रहा था, तो मैंने सोचा आपसे ही पूछ लूँ। मैं क्यों फजूल में अपने दिमाग पर जोर डालूं? वैसे भी मैं सिर्फ काम की बातें ही याद रखती हूँ। वो अपनी कहकर अब इसके जवाब की मुंतज़िर थी। यही तो मलाल है कि आपने अपने जहन पे ज़्यादा जोर देना पसंद नहीं किया। आप क्या सिर्फ काम की बातें याद रखती हैं, काम के इंसान नहीं? वो उदासी से मुस्कुराया था।
एनीवेज मैं चलता हूँ। कुछ बातें एब्रीवेशंस में ही अच्छी लगती हैं, जैसे उज़ैर शाहज़ेब अवान को यूएसए और दुआ फ़ातिमा महीन को डीएफएम कह सकते हैं। डीएफएम? वो इस लफ्ज़ को दोहरा कर हंसा था। दुआ ने सवालिया अंदाज में पूछा तो आप खुद सोचें। कहता हुआ वो इसे उलझन में डालकर अपने कमरे में चला गया। उज़ैर को गए पंद्रह मिनट हो चुके थे और वो मुसलसल दो लफ्ज़ों को दोहरा रही थी, डीएफएम और यूएसए। ये नाम मैंने सुने हुए हैं कहीं। वो पुरसोच अंदाज में बड़बड़ाई। डीएफएम यानी दुआ फ़ातिमा महीन और यूएसए यानी उज़ैर शाहज़ेब अवान। फिटे मुँह यार, मुझे याद क्यों नहीं आ रहा, वो झुंझलाई। एक मिनट एक मिनट, वो बड़बड़ाई। कुछ क्लिक हुआ था जहन में। अचानक एक जमाका हुआ और इसे सब याद आ गया। ये दो साल पहले की बात थी, जब वो एक छोटे से मिशन पे दो हफ्तों के लिए एक स्कूल में जॉब कर रही थी। ये स्कूल एक सियासतदान की बीवी का था। एक हफ्ता हो चुका था और इसे खातिर ख्वाह मालूमात मिल चुकी थीं। दसवीं दिन की बात थी जब एक बच्चे का कोई फ़ौजी रिश्तेदार इसकी रिपोर्ट लेने ऑफिस में आया था। सुनो दुआ, कैप्टन उज़ैर आए हैं, नर्सरी क्लास के आबाद के चचा हैं, कसम से बहुत हैंडसम है। मिस नूरीन ने इसके ऑफिस में आकर इसे मुतला किया तो वो इसे अंदर भेजने का कहकर अपने काम में मशगूल हो गई। वो दरवाज़ा नॉक करता अंदर दाखिल हुआ तो इसने संजीदगी से इसको बैठने का कहा। अस्सलाम वालेकुम मिस। कैप्टन उज़ैर ने शोख नज़रों से इसके सरापे का भरपूर जायज़ा लेते हुए कहा। इसने सादा सफ़ेद कॉटन का सूट पहना था और मेरून कलर के दुपट्टे से हिजाब किया हुआ था। सिंगार के नाम पर आंखों में सुरमा भर भर के डाला था। चेहरे पर छाई बेजारी जैसे किसी मगरूर शहजादी का तासुर दे रही थी। वालेकुम सलाम। उज़ैर के बरक्स इसने काफ़ी लट मार अंदाज में सलाम का जवाब दिया। उज़ैर बागौर इसकी जानिब देखते हुए बोला, मेरा ख्याल है पहले हम एक दूसरे को अपना अपना तारुफ़ करवा दें तो अच्छा रहेगा। जी काफ़ी नेक ख्याल है आपका, अल्लाह आपको जन्नत दे इस ख्याल के बदले। वो जबरन मुस्कुराते हुए आखिरी फ़िक्रा दिल में अदा करते हुए बोली, जबकि उज़ैर तो ख्वाम ख्वाह उसको देखकर मुस्कुराए जा रहा था। वो दोनों इस वक्त ऑफिस में बैठे हुए थे, इसीलिए वो मुरव्वतन मजबूर थी उसकी बातों का जवाब देने के लिए। जी तो मिस मुझे सब यूएसए कहते हैं और आपको? वो जानबूझ के इसको तंग कर रहा था और तवक्को के ऐन मुताबिक वो वाकई चिढ़ गई थी। तभी तंजिया लहजे में बोली, अगर आपको यूएसए कहते हैं तो अमेरिका को यकीनन कुछ और कहते होंगे ना?
मिस आप मजाक न समझें, मुझे मेरे सब करीबी लोग वाकई यूएसए कहते हैं। ये मेरे नाम की एब्रीवेशन है, मतलब उज़ैर शाहज़ेब अवान। उज़ैर ने सादगी से कहा तो इसको अपने रूड होने पर शर्मिंदगी हुई। अच्छा चलें अब अपना बताएं, आपको सब क्या कहते हैं? वो पुरतजस्सुस लहजे में गोया हुआ। अब इसको भी मौका मिला अपनी काबिलियत जानने का। बड़े फ़ख्र से बोली, मुझे सब डीएफएम कहते हैं। क्या? वो हैरत से उछल पड़ा और तस्दीक करने के लिए दोबारा पूछा, आपको सब डीएफएम कहते हैं? You mean सब आपको दुर फिटे मुँह कहते हैं? वो फलक शगाफ कहकहा लगाते हुए इसको देखने लगा, जिसका चेहरा गुस्से की वजह से लाल हो चुका था। इसको अगर पता होता कि इसके नाम की एब्रीवेशन इसको इतनी महंगी पड़ेगी तो वो सीधा सीधा अपना नाम बता देती, इस एब्रीवेशन के चक्कर में पड़ती ही ना। दूर फिटे मुँह आपका मेरे नाम की इतनी गलत एब्रीवेशन करने के लिए। वो गुस्से से बोलते हुए जाने के लिए उठी और अपनी चीज़ें समेटते हुए बड़बड़ाने लगी। हम्म, बड़े ज़हीन बनते हैं, वैसे मेरे नाम का तो पता नहीं चला सके, वड्डे आए कैप्टन। बड़बड़ाहट इतनी ऊंची ज़रूर थी कि उज़ैर बआसानी सुन सके। पेंसिल, पेपर और बाकी चीज़ें उठा के बैग में घुसेड़ी और इसको हश्मगीर निगाहों से घूरती हुई दरवाजे की जानिब बढ़ी। मिस आपने अपना नाम तो बताया नहीं, आपने तो वो बताया जो सब आपको कहते हैं। प्लीज़ जाते जाते अपना नाम बताती जाएं। मासूमियत की तमाम हदों को तोड़ता हुआ वो मुलायमत से बोला। इसने गुस्से से पलट कर उज़ैर को घूरा और एक एक लफ्ज़ चबा के बोली, डी एफ एम, लेकिन आपका। और ये कहकर जल्दी से दरवाजे से बाहर निकल गई और वो महज हंस दिया इसके रद्द अमल पे। ऑफिस से बाहर निकल कर इसने मिस नूरीन को कहा था कि वो इसकी जगह रिपोर्ट दे दें। बात आई गई हो गई थी और वो भूल भी चुकी थी क्योंकि तीन दिन बाद ही उसने स्कूल छोड़ दिया था। अब दो साल बाद जब इससे इसने उज़ैर को देखा था, इसे लग रहा था कि वो पहले भी इसे कहीं देख चुकी है। उफ़ यार, डी एफ एम मतलब दुर फिटे मुँह। वो जी भर के बदमज़ा हुई। इस खड़ूस कैप्टन को तो मैं छोड़ूंगी नहीं, एक दफ़ा अपने पैरों पर खड़े हो जाऊं, दौड़ा दौड़ा के मारूंगी। वो मुस्तकबिल के प्लान बनाती हुई लेट गई। वो मोहतात कदमों से इर्द गिर्द देखे जा रहे थे। ये दियारे गैर था जहां पकड़े जाने का खौफ हर लम्हा साथ साथ सफ़र करता था। मतलूबा मकाम पे जाके वो रुक गए। ये एक वीरान सी जगह थी जहां कूड़ा करकट और गलाज़त के ढेर पड़े हुए थे। दस मिनट बाद ही एक शख्स उधर आता दिखाई दिया।
सिकंदर के करीब पहुंचकर इसने कोड वर्ड्स बोले तो इनको यकीन हो गया कि यही एजेंट गोल्ड है। इन्होंने भी जवाबी कोड्स बोल के इसकी तसल्ली करवाई। एजेंट्स को इजाज़त नहीं होती कि वो अपना नाम और शनाख्त बताएं, इसीलिए फ़र्ज़ी नामों से वो आपस में मिलते हैं और काम करते हैं। वो तीस से बत्तीस साल का एक कमज़ोर जसामत वाला शख्स था, जिसने सर पे कैप और मुंह पे मफलर लपेटा हुआ था। सिकंदर ने भी कुछ इसी तरह से अपनी पहचान छुपाई हुई थी। ऐसा ज़ाहरी हुलिया इनके पेशे का तकाजा था। कोड वर्ड्स के तबादले के बाद एजेंट गोल्ड ने तशवीश से बताने लगा, तीन दिन बाद यहाँ से दो मज़ीद रॉ के एजेंट्स पाकिस्तान भेजे जा रहे हैं, जो वहाँ पहले से ही मौजूद एजेंट्स के साथ मिलकर अपना मंसूबा पूरा करेंगे। कैसा मंसूबा? सिकंदर ने चौंक कर पूछा। गंदगी के डेरों से उठता ताफ़ुन वहाँ खड़े होना मुहाल कर रहा था। कोई आम शख्स होता तो अब तक इस काबिल बर्दाश्त बदबू से बेहोश हो चुका होता, मगर आया साहिबी अगर इतनी ही नाजुक होती तो कभी भी कूड़ा करकट के ढेर पर ड्यूटी देते कैप्टन कदीर कुलभूषण जैसे एजेंट्स को ना पकड़ पाते। ऐसी और बहुत सी दास्तानें हैं कि पाक स्पाई मिशन की खातिर फ़कीर बना हुआ है और इसे इसकी सगी माँ तक पहचान नहीं पाती। कहीं वो कड़ी धूप में ख्वांचा फरोश बना है तो कहीं वो हम में ही हंसता बोलता एक आम सा शहरी, एक आम सा शहरी, कहीं वो हाथ में झाड़ू पकड़े दुश्मनों के अंदर तक घुस के सफाई कर रहा है तो कहीं दियारे गैर में अपने वतन की सलामती की खातिर मुख्तलिफ भेस अपनाए हुए। मार होर कभी छुपता नहीं है, मगर इसे कोई ढूंढ भी नहीं सकता। वो हर जगह है, हर रूप में। वो करतारपुर बॉर्डर पे हमले का मंसूबा बना रहे हैं। इस पे तीन महीने से काम चल रहा है और अब दो या तीन माह बाद वो इस पर अमल करेंगे। एजेंट गोल्ड ने कुछ मुड़े तुड़े से कागज़ अपनी जेब से निकाले और सिकंदर के हवाले किए। ये कुछ लोकेशंस हैं जहां कराची में वो मौजूद हो सकते हैं। तीन दिन बाद वो दो एजेंट्स यहाँ से रवाना हो जाएंगे। इनके नाम और कोड्स समेत हर तफसील मैंने इन कागजात पे लिखी हुई है। मैं ये खुद नहीं भेज सकता था, उनको मुझ पे शक होने लगा है। मेरा कंप्यूटर सिस्टम और मोबाइल हैक किया जा रहा है और पीछा भी किया जा रहा है, इसीलिए आपको यहाँ भेजा गया है। अब अगले मामलात आपको संभालने होंगे और हाँ, अगली मुलाकात आखिरी होगी और राब्ता मैं खुद करूँगा। ठीक है? सिकंदर ने सर हिलाते हुए कोट की अंदरूनी जेब में वो कागज़ डाले। एजेंट गोल्ड तेज़ तेज़ कदम उठाता वहाँ से चला गया तो दस मिनट बाद के वक्फे से वो भी वहाँ से निकल गए।
करतारपुर बॉर्डर पाकिस्तान के ज़िला नारोवाल की तहसील शकरगढ़ में है, जबकि इंडिया में ये बॉर्डर गुरदासपुर के इलाके में है। ये बॉर्डर अमन व अमान के हवाले से पाकिस्तान का नाम दुनिया में रोशन कर रहा है, क्योंकि इंडिया से सिख ज़ायरीन इसी बॉर्डर के गेट को क्रॉस करके पाकिस्तान की हदूद में कदम रखते हैं, जहां इनका गुरुद्वारा है। कुछ वक्त पहले की खबरों के मुताबिक भारत की खुफिया एजेंसी रॉ ने इसी बॉर्डर पर हमले का मंसूबा बनाया था, जिसे आईएसआई ने नाकाम बना दिया। अगले दिन दुआ के टेस्ट होने थे। सुबह ही सुबह नर्स निदा की मदद से वो तैयार हो गई थी। नाश्ता भी इसने अकेले किया था। तकरीबन नौ बजे सिकंदर इसके कमरे में आए और इसे लेकर अस्पताल के लिए रवाना हो गए। डॉक्टर नेहा के कैबिन में बैठे इनको पंद्रह मिनट हो चुके थे, मगर वो अभी तक कहीं मसरूफ़ थीं। बीस मिनट के इंतज़ार के बाद वो आई तो इनको देखकर माजरत ख्वाना अंदाज में बोली, I am sorry, मुझे एक एमरजेंसी केस को देखना पड़ गया था। It's okay, दुआ ने मुस्कुरा कर कहा। गीती आप बहुत क्यूट हो, मैं चाहूँगी कि बहुत जल्द आप अपने पैरों पर खड़ी हो जाएं। डॉक्टर नेहा को ये भोली भाली मासूम सी गीती बहुत अच्छी लगी थी। Thank you doctor, वो फिर से मुस्कुराई। सबसे पहले तो आपके टेस्ट होंगे, फिर ही बाकायदा ट्रीटमेंट शुरू करेंगे, कहते हुए डॉक्टर नेहा ने मेज़ पर रखे टेलीफोन को उठाया। डॉक्टर आयशा को भेजें, एक पेशेंट के टेस्ट लेने हैं। रिसीवर रखकर वो मुड़ी तो दोनों बाप बेटी के चेहरे पर छाई हैरानी भांप गई। मैं असल में ज़ात पात, रंग, नस्ल और मज़हब के फ़र्क को नहीं मानती। मेरे नज़दीक इंसानियत सबसे अहम है। अगरचा मैं इस हॉस्पिटल के मैनेजिंग डायरेक्टर में से हूँ, मगर यहाँ बहुत से मुस्लिम डॉक्टर्स भी हैं और पेशेंट्स भी। डॉक्टर आयशा भी न्यूरोसर्जन हैं। गीती के टेस्ट वो खुद अपनी निगरानी में करवाएंगी। आप टेंशन न लीजिएगा। टेंशन किस बात की, आपकी सोच काबिल तारीफ़ है। मेरे नज़रियात भी कुछ इसी किस्म के हैं। सिकंदर को जान के खुशी हुई थी। इसी दौरान डॉक्टर आयशा कमरे में आ गईं। वो चालीस साल की पुरशफीक सी खातून थीं। इन्होंने कमीज शलवार पे सफ़ेद ओवरऑल पहना हुआ था। जी डॉक्टर, किस पेशेंट के टेस्ट करवाने हैं? बोलते बोलते इनकी नज़र इस पर पड़ी थी। क्या इस क्यूट सी बच्ची के? जी ये वही पेशेंट गीती है जिसके बारे में कल हमारी बात हुई थी। इसके एक्सरे, एमआरआई और बाकी टेस्ट आप खुद अपनी निगरानी में करवाएंगी और रिपोर्ट बनाकर मुझे देंगी। ओके डॉक्टर, मैं कर लूँगी। चलो गीती मेरे साथ, वो मुस्कुराए हुए कहकर इसे अपने साथ ले गईं। डॉक्टर नेहा इनके जाने के बाद सिकंदर की जानिब मुतवज्जा हुई। मिस्टर विश्नोद, अगर रिपोर्ट वैसी हुई जैसी मुझे उम्मीद है तो एक से दो हफ्तों के दौरान हम ऑपरेशन कर देंगे। कितने अरसे में वो अपने पाँव पे चल सकेगी? सिकंदर के उम्मीद से पूछने पर वो इन्हें बताने लगी।
देखें, पैरालिसिस के केस में हम कुछ नहीं कह सकते कि मुतासरा मरीज़ कितने अरसे में ठीक हो सकेगा या अपने पैरों पे खड़ा हो सकेगा। ये डिपेंड करता है कि अटैक कितना शदीद है। आम तौर पे छः महीने से एक साल का अरसा भी लग जाता है और इससे कम भी। अगर रेगुलर फिजियोथेरेपी होती रहे और बॉडी को कम अज़ कम डैमेज हुआ हो तो फिर ऑपरेशन के बाद चांस है कि एक दो महीने बाद वो चल फिर सके। तरक्की याफ्ता ममालिक में इस तरह के कामयाब तजुर्बात किए गए हैं, जिनमें मरीज़ की कमर के मुतासरा हिस्से में इलेक्ट्रिकल डिवाइस फिट की जाती हैं, जो दिमाग से सिग्नल लेकर टांगों में सेंसेशन पैदा करती है और रफ्ता रफ्ता वो अपने पैरों पे खड़ा हो जाता है। जहाँ तक गीति की बात है, मेरा ख्याल है कि ऑपरेशन के बाद वो ठीक हो जाएगी, क्योंकि उसकी will power बहुत स्ट्रॉन्ग है, जबकि ऐसी उम्र में कोई जानलेवा बीमारी लग जाए तो बच्चे मायूसी से ही मर जाते हैं। डॉक्टर नेहा की आंखों में नमी भरी थी। अपने आप को फुर्ती से संभालते हुए वो गोया हुई। तीन से चार घंटे में टेस्ट हो जाएंगे, तब तक आप वेटिंग रूम में इंतज़ार करना चाहें तो कर लें। वो उठते हुए बोली तो सिकंदर भी खड़े हो गए। नहीं, होटल पास ही है, मैं चार घंटे बाद आकर इसे पिक कर लूँगा, आप इसे बता दीजिएगा। ओके, एज you wish. वो शाने उचकाते हुए कैबिन से बाहर चली गई तो सिकंदर भी इसके पीछे पीछे ही निकल गए। अभी बहुत से ज़रूरी काम होने वाले थे, चार घंटे वो बैठकर नहीं गुजार सकते थे। टेस्ट करवाने के बाद वो वेटिंग रूम में आकर सिकंदर का इंतज़ार करने लगी। वहाँ तरह तरह के लोग बैठे थे जो अजीब नज़रों से इसे देख रहे थे। तंग आकर वो खुद ही व्हील चेयर धकेलती वेटिंग रूम से बाहर निकल गई। न्यूरो डिपार्टमेंट की बिल्डिंग से बाहर बने लाउंज में जाने के इरादे से वो जा रही थी जब इसने सोनिया को देखा। वो कल की तरह फुटबॉल हाथ में पकड़े सामने से आ रही थी। हाय सोनिया। इसने दूर से ही हाथ लहराया। वो लम्हे भर को ठटकी, इसे देखा। आंखों में शनासाई की चमक उभरी। इसे याद आया कल इसी लड़की से थोड़ी सी बातचीत हुई थी। वो इसकी जानिब बढ़ी और गर्म जोशी से पूछा, कैसी हो तुम सोनिया? मैं सुबह से ढूंढ रही थी मगर मुझे तुम कहीं नज़र ही नहीं आई। तुम मुझे ढूंढ रही थी? वो हैरानी से पूछने लगी। हाँ ना, तुम मुझे कल बहुत अच्छी लगी थी और मैंने तुम्हें फ्रेंड भी बना लिया था। क्या मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगी? मासूमाना अंदाज में मासूमाना सवाल किया गया। सोनिया ने गौर से इसकी तरफ देखा। वो इसकी हम उम्र ही थी। मासूम सा चेहरा, इसकी बेतकल्लुफ़ी सोनिया को बहुत भाई थी। तुम मुझे अच्छी लगी हो, लेकिन मुझे तुम्हारा नाम भूल गया, वो शर्मिंदगी से बोली। अरे कोई बात नहीं, मेरा नाम गीती है। अभी चलो हम किसी अच्छी सी जगह पे बैठकर बातें करते हैं। वैसे मैं तो पहले ही बैठी हुई हूँ, खड़ी तो तुम हो, वो कहकर अपनी बात का मज़ा लेकर खुद ही हंसने लगी। चलो बाहर लाउंज में जाते हैं। सोनिया के कहने पे वो बटन पुश करके व्हील चेयर आगे बढ़ाने लगी। तुम्हें बुरा नहीं लगता कि सब तुम्हें इस तरह हमदर्दी से देख रहे हैं? सोनिया साथ साथ चलते हुए बोली तो दुआ हंसी। मैं पिछले दो महीने से व्हील चेयर पर हूँ, अब तो आदत सी हो गई है। मैं पिछले एक साल से कैंसर से लड़ रही हूँ, मगर मुझे अभी तक आदत नहीं हुई। लाउंज में दाखिल होते हुए वो थकी थकी सी बोली, इधर बैठो, मैं तुम्हें समझाती हूँ कि अपनी बीमारी को कैसे हराते हैं। इसका हाथ पकड़ के अपने सामने कुर्सी पर बिठाते हुए दुआ ने मुस्कुराते हुए कहा। वो चुपचाप बैठ गई। जब मैं इस तरह अपने पैरों से व्हील चेयर पर आई थी ना, तो शुरू शुरू में मैं भी बहुत चीखी चिल्लाई थी। फिर मुझे बाबा ने समझाया कि ऐसे नहीं जिया जाएगा, मुझे अपनी बीमारी को साथ लेकर चलना होगा। अगर ये मेरे नसीब में लिख दी गई है तो सोनिया, कोई डॉक्टर इसे ठीक नहीं कर सकता, लेकिन अगर मेरा सेहत याब होना तय है तो फिर दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। बाबा कौन? सोनिया की सुई वहीं अटकी थी। इसने अपना सर पकड़ लिया। इतनी बातों में इसे सिर्फ इसी लफ्ज़ का मतलब जानना था। मेरे फादर, मैं इन्हें बाबा कहती हूँ, वो रसान से बोली। ओह, मैं अपने फादर को डैडी कहती हूँ, वो इंडियन आर्मी में हैं। तुम मुझे दोबारा आसान लफ्ज़ों में समझाओ, क्या कहना चाह रही हो? देखो सोनिया, सीधी सी बात है, हमें अपनी बीमारी के साथ जीना सीखना होगा। अब तुम्हें कैंसर है तो क्या तुम मुस्कुराना छोड़ दोगी? तुम मुझे क्यों नहीं देखती? तुम अपने पैरों पर चल फिर सकती हो, लेकिन मैं सहारे की मुहताज हूँ। इंसान को उसकी बीमारी नहीं, उसकी मायूसी मार डालती है। लेकिन सोनिया ने कुछ कहना चाहा। लेकिन वेकिन कुछ नहीं, अब मैं तुम्हारी दोस्त हूँ, तुम्हें मेरी बात माननी होगी। कल से तुम मुझे हंसती मुस्कुराती और फ्रेश नज़र आओ। Okay boss. Sonia अरसे बाद खुल के मुस्कुराई। इसे ये शोख और चलचल सी अपनी नई दोस्त बहुत पसंद आई थी। वैसे तुम यहाँ वहाँ क्या फिरती रहती हो? दुआ ने सरसरी सा पूछा। मेरी मम्मी यहाँ डॉक्टर हैं, इसीलिए मैं अक्सर यहीं पाई जाती हूँ, इसने हंसते हुए बताया। वाह, क्या नाम है तुम्हारी मम्मी का? डॉक्टर नेहा रंजीत। अरे वाह, वही तो मेरी डॉक्टर हैं, दुआ खुशी से चिल्लाई। मुझे डॉक्टर नेहा बहुत अच्छी लगती हैं, बहुत स्वीट और काइंड सी हैं। हाँ, सब मेरी मम्मी के बारे में यही कहते हैं।
अब अपने बारे में बताओ ना, कहाँ रहती हो, क्या करती हो? मैं यूएई में पैदा हुई। वैसे मेरे बाबा इंडियन हैं, मगर वो पच्चीस सालों से वहाँ ही रह रहे हैं। वो रटी रटाई कहानी इसे बताने लगी। सिकंदर इसे वापस होटल छोड़ के फिर से कहीं जा चुके थे। निदा इसके लिए कॉफ़ी लेने गई हुई थी। कुछ देर वो सोचती रही, फिर अपनी व्हील चेयर घसीटती हुई कमरे से बाहर चली गई। सामने से निदा इसके लिए कॉफ़ी लिए आ रही थी। मैम, आप बाहर क्यों आ गई? मैं आपके लिए कॉफ़ी ला रही थी, इसने बौखलाते हुए कहा। निदा, मैं डाइनिंग हॉल में जा रही हूँ, आप ये कॉफ़ी खुद ही कमरे में जाकर पी लें, और हाँ, अमन साहब को मेरे पास भेजिएगा। वो इसे ताकुम से कहती हुई आगे बढ़ गई तो निदा सर हिलाते हुए अमन के कमरे की तरफ बढ़ गई। वो डाइनिंग हॉल के आखिरी कोने वाली मेज़ के पास जाकर बैठ गई। आज तो सारा हिसाब किताब चुकता किया ना तो फिर दुआ नाम नहीं मेरा। फ़ोन की बीप बजी तो निकाल कर देखा तो व्हाट्सएप पर फातिमा की कॉल थी। अस्सलाम वालेकुम अम्मी, कैसी हैं आप? इसने बशाशत से पूछा। वालेकुम सलाम, तुम कैसी हो? इन्होंने बेचैनी से पूछा। टेस्ट हो गए हैं अम्मी, और अल्लाह का शुक्र है अब पहले से बेहतर हूँ मैं, इसने धीमी आवाज़ में कहा। सिकंदर कहाँ है? मेरी कॉल पिक नहीं कर रहे। पता नहीं अम्मी कहाँ कहाँ घूमते रहते हैं, मेरे पास भी बहुत कम टिकते हैं। आपके शोहर के इरादे मुझे ठीक नहीं लग रहे। अभी भी वो बहुत हैंडसम हैं, इन पे कड़ी नज़र रखा करें। इसने शरारत से कहा तो वो भी हंस दी। ऐसी बात नहीं, मेरा शोहर बहुत शरीफ इंसान है, मुझे पूरा भरोसा है उस पर। अच्छा सुनो, कुछ इधर उधर की बातों के बाद उन्होंने मतलब की बात पर आते हुए कहा। जी अम्मी बोलें, क्या कोई ख़ास बात है? इसने परेशानी से पूछा। दुआ, मैं आनिया की वजह से बहुत परेशान हूँ, दिन ब दिन बदतमीज़ होती जा रही है। आधा दिन तो घर से बाहर रहती है और जब वापस आती है तो मोबाइल में घुसी रहती है। पता नहीं इसे क्या हो गया है, मुझसे तो कोई बात भी नहीं करती। तुम इसे कॉल करके पूछना कि मसला क्या है, तुम्हें ज़रूर बताएगी। ठीक है अम्मी, आप परेशान ना हो, मैं इसे समझाऊंगी, आप टेंशन ना लीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़। इसने सामने से आते उज़ैर को देखकर बात ख़त्म की। नमस्ते गीती जी, इसने बाकायदा हाथ जोड़ के प्रणाम किया तो वो मुस्कुराहट दबा गई। बैठिए अमन उर्फ नकली अमेरिका साहब। इसने जता दिया कि इसे सब याद आ चुका है। उज़ैर का कहका बेसाख्ता था। तो फाइनली आपको सब याद आ गया। जी बिल्कुल, और डीएफएम है आपकी ऑब्रिवेशन पे, मुंह बनाते हुए इसने कहा। जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, किसी ने बड़े फ़ख्र से मुझे बताया था कि डीएफएम उसके नाम की ऑब्रिवेशन है। वो मासूमियत से बोला तो इसका दिल चाहा कि इसका सर फाड़ दे।
वैसे आपका नाम अमन नहीं बल्कि जंग होना चाहिए था, मुंह से आग के गोले बरसाते हैं। उज़ैर ने दिलचस्पी से इसके खफा खफा चेहरे को देखा। Okay, I am sorry for my abbreviations. वो दिलचस्पी से मुस्कुराते हुए बोला। It's okay, क्या लेंगे आप, कॉफ़ी या? मैंने लंच नहीं किया अभी तक और मेरा ख्याल है आपने भी नहीं किया, तो खाना ऑर्डर करते हैं। इसकी बात काट कर इसने खुद ही फैसला सुना दिया। ध्यान से हलाल फूड ऑर्डर कीजिएगा, बल्कि ख़ुद खाना लेकर आइएगा। इसे काउंटर की तरफ जाते हुए देखकर इसने कहा तो सर हिलाता हुआ चला गया। ये भी अजीब मुसीबत है, अपने मुल्क में होते हैं तो धड़ल्ले से आंखें बंद करके जो मर्ज़ी खा लेते हैं, और पराए मुल्कों में तो टेंशन ही लगी रहती है कि कहीं कुछ गलत सलत खाकर अपना ईमान ही ख़राब न कर लें। और यहाँ तो इनकी गाय माता से ही डर लगा रहता है कि कहीं तबर्रुक के तौर पे कुछ खाने में ही ना मिला दें। वो बड़बड़ाते हुए मुंह बनाकर इधर उधर देखने लगी। जहन में फ़ातिमा की बातें गर्दिश करने लगीं। अचानक एक कोंदा सा दिमाग में लपका। इसने एक नंबर मिलाया। राब्ता होने पर वो धीमी सी आवाज़ में कहने लगी, मुझे आनिया की मुकम्मल रिपोर्ट चाहिए, वो भी कल तक हर हाल में। सूरज की किरणें तपती दोपहर को और झुलसा कर गर्मी में इजाफा कर रही थीं। कराची में तो गर्मी को बस मौका चाहिए होता है कि कब वो हीट स्ट्रोक की शक्ल में बंदों की जान ले। ऐसे में इन सारी बातों से बेनियाज वतन के रखवाले अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में मसरूफ़ थे। आज फिर आईबी वालों की पॉइंट थ्री पर मीटिंग थी। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि सूरत हाल नहायत गंभीर हो चुकी है। बात मुल्क दिफा पर आ गई है। अब मज़ीद हाथ पे हाथ धरे हम नहीं बैठ सकते। डीएसपी एम फराज ने सबको एक साथ मुखातिब करते हुए कहा, आप ठीक कह रहे हैं सर, अब वाकई हतमी फ़ैसले का वक्त है। मज़ीद इंतज़ार दुश्मनों को मौका देने के मुतरादिफ है। हादी ने सर हिलाते हुए तायीद की। उमर वलीद से तमाम इन्फॉर्मेशन तुम निकलवा चुके हो। अब बस ये सोच कर वो रॉ का ठिकाना बताएगा, हम इसे मज़ीद ढील नहीं दे सकते। और मेरा ज़ाती ख्याल भी यही है कि वो इतने पागल तो नहीं है कि अपने सहूलतकारों को अपना पता देते रहें। एम फराज ने उमर की तरफ देखते हुए पुरसोच अंदाज में कहा, जी सर, मेरा भी यही ख्याल है कि इस, इस ड्रामे को वाइंड अप किया जाए और मुजरिम को तहवील में लिया जाए। इसके सारे कॉन्टैक्ट्स, पार्टीज़ और इसके साथ असले की स्मगलिंग में जितने अफराद भी मुलव्विस हैं, इन सब के बारे में हम मालूम कर चुके हैं, तो फिर देर किस बात की। अरीज ने सर हिलाते हुए इनके मौक़िफ़ की हमायत की थी। लेकिन सर, फिर हम ये कैसे मालूम करेंगे कि रॉ के एजेंट्स कहाँ कहाँ पे मौजूद हैं? मलीहा ने परेशानी से सवाल पूछा।
इसकी आप फ़िक्र न करें, आईएसआई सब संभाल लेगी। इनफैक्ट मेजर सिकंदर ने हेडक्वार्टर अब तक रिपोर्ट भी कर दी होगी। वो मुस्कुराते हुए बताने लगे तो सबके चेहरों पर इत्मीनान फैल गया। वाकई आईएसआई सब संभाल सकती है। तो फिर उमर और अरीज इस ड्रामे का अख्ताम एक शानदार और ज़बरदस्त परफॉर्मेंस के साथ होना चाहिए। हादी ने मशवरा दिया जिसे सब ने ही पसंद किया। सर के जाने के बाद तो उमर ने बाकायदा खड़े होकर ऐलान किया था, so guys be ready for the wonderful end of this drama. Meeting के बाद हादी सबको खुदा हाफिज़ कहकर अकेला एक रेस्टोरेंट चला आया। इसे अभी एक बहुत ज़रूरी काम निपटाना था। वेटर को थोड़ी देर बाद ऑर्डर लाने का कहकर इसने किसी को कॉल मिलाई। अस्सलाम वालेकुम भाई, निमरा ने चहकते हुए कहा। वालेकुम सलाम, कैसी हूँ निमी? वो इसे प्यार से निमी कहता था। मैं ठीक हूँ भाई, मगर अम्मी बहुत उदास रहती हैं आपके बगैर, हर वक्त आपको याद करती रहती हैं, इसने उदासी से बताया। अम्मी से कहना मैं बहुत जल्द आऊँगा, हादी ने कहा। फिर कुछ तवक्कुफ़ से सरसरी अंदाज में पूछने लगा, तुम सुनाओ क्या कर रही हो आजकल? अभी तक रिज़ल्ट तो आया नहीं होगा। जी भाई, रिज़ल्ट नहीं आया, लेकिन मैं फ़ारिग नहीं बैठी हुई, कंप्यूटर कोर्सेज़ कर रही हूँ, निमरा ने वजाहत दी। अच्छा तो ये बताओ कि तुम तीनों दोस्तें एक ही इंस्टीट्यूट में कोर्स कर रही हो? इसने फिर से सरसरी सा सवाल किया, जिस पे निमरा ने हैरत से मोबाइल को देखा। ये भाई को क्या हो गया, इन्हें कब से मेरी दोस्तों में दिलचस्पी हो गई? नहीं भाई, सिर्फ मैं और सोनिया ही कंप्यूटर कोर्स कर रहे हैं। और आनिया, वो क्यों नहीं तुम लोगों के साथ? हादी के सवाल पे निमरा को हैरत का शदीद झटका लगा। इसके मोहित भाई ने कभी इससे इस किस्म के ज़ाती सवाल नहीं किए थे और अब वो इसकी दोस्त के बारे में पूछ रहा था। नहीं भाई, वो हमारे साथ नहीं, वो पता नहीं क्या कर रही है आजकल, मेरा तो इसे काफ़ी दिन हुए राब्ता ही ख़त्म है, वो उलझन से बताने लगी। लेकिन भाई आप क्यों आनिया के बारे में पूछ रहे हैं? इससे पहले वो जवाब देता, इसे एक तस्वीर मौसूल हुई जिसे देखकर वो बुरी तरह चौंक गया। निमरा, मैं तुम्हें लोकेशन भेज रहा हूँ, जितनी जल्दी हो सके यहाँ पहुँचो, तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। लेकिन भाई, निमरा ने कुछ कहना चाहा लेकिन कॉल डिस्कनेक्ट हो चुकी थी। कॉल ख़त्म करके इसने फ़ौरन इस नंबर पर कॉल मिलाई जिससे अभी अभी एक तस्वीर मौसूल हुई थी। ये खबर पक्की है ना? राब्ता होने पर इसने बेचैनी से पूछा। थोड़ी देर तक दूसरी जानिब से बात सुनता रहा, फिर तशक्कुराना अंदाज में बोला, thank you so much Sahar, तुमने हमेशा मेरी मदद की है। अभी भी मैंने सिर्फ तुम पे भरोसा किया है। नहीं, तुम्हें मज़ीद कुछ करने की ज़रूरत नहीं, बाकी मैं संभाल लूँगा। ओके, खुदा हाफिज़। कॉल बंद करके वो एक मर्तबा फिर से इस तस्वीर को देखने लगा। वक्त गुजारे की खातिर कोल्ड ड्रिंक ऑर्डर करके पीने लगा।
बीस मिनट बाद निमरा की तशरीफ़ आवरी हुई थी। क्या बात है भाई, आपने इस तरह अचानक क्यों बुला लिया? वो बैठकर परेशानी से बोली। निमरा, मैं जो भी पूछूंगा मुझे सच सच जवाब देना, ठीक है भाई? तुम्हारी दोस्त आनिया क्या किसी को पसंद करती है? बगैर किसी तहमीद के इसने पूछा। निमरा को इस सवाल की हरगिज़ भी उम्मीद नहीं थी। वो हैरान होने के साथ साथ परेशान भी हो गई थी कि भाई को कैसे पता चला। सॉरी टू से, मगर आपको अपनी दोस्त के बारे में मैं कुछ नहीं बता सकती, क्योंकि वो उसका पर्सनल मैटर है कि वो किसी को पसंद करे या ना करे। लेकिन आप क्यों सवाल कर रहे हैं? निमरा ने अपनी हैरानी छुपाते हुए सख्ती से मना किया कि वो कुछ नहीं बताएगी। पर्सनल। वो इस्तिहज़ाइया अंदाज में हंसा था। पर्सनल मैटर जब पब्लिक हो जाएं तो हर कोई सवाल करने का इख्तियार रख सकता है। मुझे पता है तुम दोस्ती की देवी इस तरह कुछ नहीं बताओगी, इसीलिए सबूत के साथ बात करते हैं। ये तस्वीरें देखो। इसने मोबाइल की स्क्रीन इसके सामने की। एक तस्वीर में आनिया वली के साथ एक कैफ़े में बैठी लंच कर रही थी। इसने अगली तस्वीर दिखाई जिसमें वो वली की गाड़ी में बैठ रही थी। निमरा का तो शर्मिंदगी के मारे बुरा हाल था। इसे लग रहा था जैसे इसकी बेइज्जती हो रही है। इसने तो हमेशा आनिया को वली से दूर रहने का कहा था और बाद में आनिया ने भी तो यही कहा था कि वो वली से अब कोई बात नहीं करेगी, तो ये सब क्या था? वो माउफ होते दिमाग के साथ सोच रही थी, आनिया के साथ ये शख्स कौन है और क्यों है? ये अब तुम मुझे बताओगी? मैं नहीं चाहता कि वो किसी गलत रास्ते पे बहुत आगे चली जाए। अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी दोस्त शिकार होने से बच जाए तो तुम्हें मेरी बात माननी होगी और मुझे शुरू से सारी बात बतानी होगी। वो नरमी से इसे समझा रहा था। निमरा ने इस बात में सर हिलाया। ये सर वली हैं, हमारे इंग्लिश टीचर। वो इसे बताने लगी कि कब, कैसे और कहाँ से ये सारी कहानी शुरू हुई थी। बाकी इंशाल्लाह अगली वीडियो में। उम्मीद है आपको हमारा ये एपिसोड पसंद आया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट्स हासिल करने के लिए।